एक्जामपल 12 देखते हैं इंटेग्रल आफ x2 प्लस 1 डिवाइड़ बाई x2 माइनस 5x प्लस 6 तो x2 माइनस 5x प्लस 6 और x2 प्लस 1 इन दोनों की डिग्री जो है से यह मैं तो हम इनको लॉंग डिविजन प्रॉसेस से सॉल करेंगे तो उसके बाद जब लॉंग डिविजन प 5x प्लस 6 को डिवाइड करेंगे x2 प्लस 1 को और ये हमारा देखे x2 x2 तो one टाइमश चला जiva जायगा तो x2 मैनस 5x प्लस 6 फिर इसके बाद्माइनस करेंगे और हमें रिमेंडर मिल जाएगा तो रिमेंडर दिखे क्या मिलेगा इस विल बी 5x and मैनस 6 प्लस 1 तो 5x मैनस 6 अ this expression can be expressed as quotient plus remainder upon denominator. My quotient is 1, remainder is that is 5x minus 5 divided by denominator that is x square minus 5x plus 6. x square minus 5x plus 6 को आफ फेक्टराइज कर सकते हैं, 1 plus 5x minus 5 divided by x minus 2, this can be factorized as x minus 2 into x minus 3. अब उसके बाद हम क्या करेंगे, बस हमको इसको इसको इंटिग्रेट करना होगा, because the right hand side you can easily integrate, so dx, this is and dx, यह हमारा पूरा आजाएगा, तो इसका इंटिगेशन तो 1 है, तो बहुत आसानी निकाल सकते हैं, तो इसको हम दो इंटिग्रल में ब्रेक कर लेते हैं, इसको हम पहले इंटिग्रल को i1, तो यह i1 तो आसानी से इंटिग्रेट हो जाएगा, दूसरा i2, तो i2 को हम simplify करेंगे this will give you 5x-5 divided by x-2 into x-3 अब इसको हम partial fraction से इसका भी expression calculate करेंगे तो 5x-5 upon x-2 into x-3 this can be expressed as a upon x-2 plus b upon x-3 अब इसको further simplify करेंगे further simplify में हमारे पास कैसे होगा देखे 5x-5 दोनों तरफ LCM लेंगे तो a times x-3 आजाएगा प्लस b times x-2 आजाएगा दोनों linear factor one by one इसको zero कर दें x-3 को जो zero करेंगे x equal to 3 आजाएगा जैसे x equal to 3 इसमें substitute करेंगे तो 5 3s of 15 minus 5 10 आजाएगा और b into 5 minus sorry this is 3 this is 3 minus 2 3 minus 2 हमारा 1 हो जाएगा तो b की value हमारी 10 आजाएगी जब b की value 10 आएगी तो आब हमें a की value calculate करने होगी तो x-2 को हम zero करेंगे तो x equal to 2 आजाएगा x equal to 2 जब इसमें रखेंगे तो ये वाला turn zero हो जाएगा 5 to the 10 minus 5 this is 5 equal to a times 2 minus 3 तो ये a की value हमारे पास आजाएगी minus 5 अब a की value हमारे पास minus 5 आज़ी और b की value 10 आज़ी दोनों ही value a की और b की value हम इसमें substitute करेंगे तो 5x minus 5 upon x minus 2 into x minus 3 का expression आजाएगा तो हमारा 5x minus 5 divided by x minus 2 into x minus 3 का जो expression आएगा a की value हमने calculate की minus 5 तो minus 5 divided by x minus 2 और b की value 10 तो this is 10 upon x minus 3 दोनों तो आप integrate कर देंगे तो i2 हमारा evaluate हो जाएगा यह हो जाएगा ठीक है dx this is minus 5 log of x minus 2 plus 10 log of x minus 3 यह हमारा आजाएगा तो हमारा पर हमारा i2 आगया अब हम i1 i2 यह वाली equation यूज़ करेंगे तो यह equation का नाम देते हैं माम लिजे 2 तो यह हमारी और यह equation का नाम हमें तुदिया 1 जो partial fraction वाली equation उसका नाम बन दे दिया यह 2 होगी तो i1 i2 value रग देंगे तो i1 का integration क्या हो जाएगा x हो जाएगा 1 का integration x plus sorry minus क्या i2 minus से शुभु है तो minus 5 log modulus x minus 2 plus 10 log x minus 3 modulus plus a constant of integration तो यह हमारी finally i की value आएगा तो इस equation को ऐसे लिख सकते हैं i equal to i1 plus i2 i1 की value रग दी और i2 की value रग दी यह simplify होगे